इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Myolin-KT Ointment का उपयोग मधुमेह, दाद या रीढ़ की हड्डी की चोट के कारण तंत्रिका क्षति के कारण लंबे समय तक चलने वाले यानी कि पुराने दर्द के इलाज के लिए किया जाता है। यह दर्द संकेतों में हस्तक्षेप करता है जो क्षतिग्रस्त नसों और मस्तिष्क के माध्यम से यात्रा करते हैं। इस दवा का नियमित रूप से उपयोग करने से आपके शारीरिक और सामाजिक कामकाज और जीवन की समग्र गुणवत्ता में सुधार होगा। यह दवा केवल बाहरी उपयोग के लिए है। अपने चिकित्सक द्वारा सलाह के अनुसार इसे खुराक और अवधि में प्रयोग करें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। प्रभावित क्षेत्र को साफ और सुखाएं और धीरे से मलहम की मालिश करें। Myolin-KT Ointment चार दवाओं का एक मिश्रण है: गैबापेंटिन, कैप्साइसिन आधारित रूबिफेसिएंट्स, केटोप्रोफेन और मिथाइल सैलिसिलेट। गैबापेंटिन एक अल्फा दो डेल्टा लिगैंड है जो तंत्रिका कोशिकाओं की कैल्शियम चैनल गतिविधि को संशोधित करके दर्द को कम करता है। कैप्साइसिन आधारित रूबोफैशंस एक पौधा व्युत्पन्न है जो कुछ रिसेप्टर्स को सक्रिय करता है, जिससे स्थानीय दर्द तंत्रिकाओं के लंबे समय तक डिसेंसिटाइजेशन का कारण बनता है। केटोप्रोफेन एक गैर स्टेराइल विरोधी भड़काऊ दवाएं यानी कि एनएसएआईडी है। यह दर्द और सूजन यानी कि लालिमा और सूजन पैदा करने वाले कुछ केमिकल मैसेंजर को निकलने से रोकता है। मिथाइल सैलिसिलेट का उपयोग सामयिक एनाल्जेसिक यानी कि दर्द निवारक के रूप में किया जाता है। यह पहले त्वचा को ठंडा करके फिर उसे गर्म करके काम करता है। यह शीतलन और वार्मिंग क्रिया तंत्रिकाओं के माध्यम से दर्द संकेत संचरण में हस्तक्षेप करती है। साथ में वे न्यूरोपैथिक दर्द यानी कि क्षतिग्रस्त नसों से दर्द से राहत देते हैं।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।